हेलो दोस्तो मेरा नाम है प्रणावोजा और आज इस वीडियो के अंदर हम लोग यहां पर बताएंगे के कॉल सीन एरियर्स और कॉल सीन एडवांस के अंदर दोनों का क्या डिफरेंस है तो दोस्तो सबसे पहले मैं आपको मीनिंग बताऊंगा मीनिंग बताने के बाद देर फाई डिफरेंस जिसमें से लास्ट डिफरेंस जो है कि इंट्रेस कितना लेना कि इंट्रेस लेना के नहीं लेना और अगर लेना तो कितना लेना तो अगर आप लोगों ने ये वीडियो पूरा देख लिया तो 100% आप शॉर्ट नोट MCQ में अच्छे से स्कोर कर सकते हो एर्मान लो 10 रूपे का है अब पहले के जमाने में अभी तो क्या आएक सारे के सारे पैसे प्रीमियम के साथ एक साथ कंपनी ले देती है लेकिन पहले के जमाने में वो ऐसा बोलते थे कि लोगों की पर्चेजिंग पावर कैपेसिटी नहीं होती थी तो यहां पर ये जो 10 रूपे देने होते हैं वो एप्लिकेशन एलोटमेंट फर्स्ट कॉर और फाइनल कॉल में मिला के 3,2,3,2 मैंने ऐसे ही देख लिया है अब हुआ यूं कि एक बंदा था जिसका नाम था प्रणो सर अब वो बंदे ने यहां पे पैसे बरे यहां पे पैसे बरे और जब यहा पैसे नहीं थे और मैंने कॉल नहीं भरा तो कंपनी ने तो देखो तो दोस्तों मीनिंग कैसा आएगा तो इसका मीनिंग क्या हो जाएगा मीनिंग यह हो जाएगा कि कंपनी हैज मेर्द कॉल कॉल बकाइदा हम लोगों ने कर दिया है लेकिन यहां पे भईया पेमेंट जो ह वो payment received नहीं हुआ है ऐसे सिनारियों में जो होता है उसे call scene aviors बोलते है तो company को तो बकायता गुस्ता ही आ जाएगा हम जैसे इंसान से और call scene advance में क्या हो जाता है कि आप लोग जैसा कोई महान इंसान था उसने बोला कि यार यहां पे पैसे दिए यहां पे पैसे दिए और यह जो पैसे थे पांच रुपे तीन इसके दो उसके तो यह जब मैं दो रुपे दे रहा हूं तो साथ साथ में यह वाले पैसे जो है वो अभी advance में दे रहा हूं तो दो चार महिने के बाद जब यहां पैसा मुझे देना होगा तो मैंने तो पहले दे दिया है तो मैं नहीं दूँगा तो इस तरह से यहां पे कमपनी ने कॉल नहीं किया लेकिन फिर भी पैसा जो है वो उनों को received हुआ है तो वो चीज जो होती है उसे हम लोग calls in advance बोलते हैं तो भाईया अब बढ़ते हैं हमारे दूसरे point की तरफ और दूसरा point यह है के nature of यहां पे कैसा balance आएगा तो यह जो call scene areas है यह तो भाईया हमारा एक type से loss हो गया है तो इसे हम लोग debit balance बोलेंगे जबकि यह जो है यह तो भाई liability हो गई है तो इसे हम लोग credit balance बोलते हैं अब अब थोड़ा सा relevant नहीं है लेकिन फिर भी समझ पढ़ने के लिए यहां बोल रहे है कि यह जो है यह तो पैसे देने वाले थे लेकिन दिये नहीं है तो यह हमारे एक हिसाब से data हो गए और यह जो है इनों ने तो हमें पैसे advance में ही दे दिये है तो यह हमारे क्रेडिटर हो गए ऐसा माल लेने से concept clear होता है बट यह precise explanation नहीं है फिर comment नहीं करना और उसके बाद यहां पर दिखाए कि balance sheet में कहां पर appear होगा तो balance sheet में paid value of share capital जो होता है उसमें से यह deduct होता है क्या deduct होगा call scene areas जबकि यहां पर तो this is shown in the liability side अब थोड़ा सा detail में बोल देते हैं आप बोलोगे सर यह भी तो liability side में है बहिया देविट में से liability side में से minus किया हुआ है इसलिए debit किया हुआ है और यह तो liability में plus किया हुआ है तो यह credit effect ही होती है तो यह वाला point हमारा properly clear हो गया तो यह 3 point हमारे difference के हो गए अब वापिस एक और difference लाने के लिए हम लोग लिख देते हैं कि installment या हम लोगों ने call कर दिया था लेकिन पैसे मिले नहीं है और यहां पे तो call जो है yet to be made लिखा है मतलब यहां पे पैसे देने बकाइदा बाकी है अब आ जाता है भया हमारे सबसे important 3 point तो सबसे पहले यहां पे आ जाएगा article of association अब article of association is one of the fundamental document article of association में company के सारे rules and regulations लिखे होते हैं articles calls in areas को authorize नहीं करता है मतलब वहां ऐसा कोई rule नहीं होता है कि इसे authorize किया जाता है जबकि calls in areas में तो बकाइदा लिखा होगा कि अगर advance वाला company को मिलेगा तो company उससे यह करेगी ऐसे रखेगी इतना interest देंगे तो दोस्तों यह interest का point अभी आएगा जो सबसे important topic है यह पूरे video के अंदर ठीक है तो authorize होता नहीं है क्यों authorize होता नहीं है company ने किया नहीं है company को मिला नहीं है तो company ऐसे तो मान के चले कि नहीं क्या हमको नहीं मिलेगा तो हम ऐसा करें कि नहीं इसलिए article association silent होता है calls in areas के बारे में और calls in advance अगर होता है तो उसका क्या करना है वो prescribed होता है article of association में अब आजाते हैं हमारे सबसे main point पे interest इंट्रेस्ट का point थोड़ा सा interesting है तो interest के अंदर ऐसा हो जाता है के interest मतलब देखो company का face तो है न भाई ऐसा हो गया था because उन्हें पैसे मिले नहीं थे तो ये लोग बोलेंगे के आपने हमें late payment किया मान लेते हैं के उन्होंने पैसे दे दिये एक installment में नहीं दूसरे installment दिया तो आपने late payment दिया था इसलिए हम आपसे interest जो है वो charge करेंगे और ये interest company का income हो जाता है और यहाँ पे ऐसा है के यहाँ पे तो company बड़ी खुश है because उन्हों को advance में पैसे मिले है तो जिस दिन पैसे मिले से जिस दिन पैसा due होता है ये जो duration होगा उसका interest उसका interest company को बकाईदा pay करना पड़ेगा इसलिए वो interest जो होता है वो company का एक हिसाब से expense हुआ और चलते है तो maximum rate of interest अगर company call scene areas में charge कर सकती है तो वो 10% है और यहाँ पे जो charge कर सकती है वो 12% है अब यह 1956 का जो act था उसमें different था 2013 का हुआ उसमें different है लेकिन अगर article of association में rate बोला है तो वो rate applicable होगा यह maximum का है आप please इसे एक बार check कर दीजेगा because मुझे नहीं पता कि आप यह video कब देख रहे हो तो depending upon the scenario हो सकता है कि यह terms थोड़ा सा vary हो बाकी सब तो इसमें अंदर सही है तो दोस्तों यह था हमारा एक छोटा सा video मैं ऐसे video रोज लेके आता रहूंगा तो अगर आपको सही लगा तो please subscribe to our channel I wish you all the best for your exams कुछ काम हो तो बोल देना, the content I post in Insta are far more different than what I post in YouTube, so अगर कुछ काम है तो मुझसे Insta से जुड़िये, I wish you all the best for your exam, goodbye, God bless you and जैहिन